Hello students, O2IAS Academy की डी रॉ सीरीज़ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, HAS exam के लिए हम पिछले एक साल के Current Affairs को कवर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने बहुत सारे सब्जेक्ट्स के Current Affairs को ऑलरेडी कवर कर लिया है। जिसने नहीं देखा है वो जाकर देख सकते हैं। आज हम शुरू करेंगे Ranks and reports का लेक्चर नंबर 4। तो अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी O2IAS Academy की ऐप को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आपको HPAS Prelims Test Series 2022 के नाम से एक कोर्स मिल जाएगा, जिसके कंटेंट सेक्शन में आपको फ्री रिसोर्सेज के अंदर Current Affairs की पीडीएफ्स मिल जाएंगी। इसके अलावा जो भी बच्चे आने वाले HAS exam की प्रेपरेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए भी हमने फाउंडेशन बैच को लॉन्च किया है, जिसके अंदर हम हर एक सब्जेक्ट को कवर करवाते हैं। इसके अलावा स्टेट स्पेसिफिक जो जीके है उसको भी कवर करवाते हैं, तो आप जाकर एक बार उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की सबसे पहली न्यूज़ से। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक इमरजेंसी फंड है, that is fund for education in emergencies. तो इस फंड का नाम है एजुकेशन कैन नॉट वेट। ये जो फंड है वो यहाँ पर यूनाइटेड नेशंस ने बनाया था और पर्टिकुलरली इसको कौन रेगुलेट करता है तो यूनिसेफ रेगुलेट करता है। That means यहाँ पे यूनाइटेड नेशन की एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, that is United Nation Children's Fund भी इसको बोल दिया जाता है। अब यहाँ पे जो एजुकेशन कैन नॉट वेट, इन्होंने एक रिपोर्ट निकाली है जिसके अंदर इन्होंने ये बताया है कि जो भी ऑल ओवर दी वर्ल्ड ऐसे स्टूडेंट हैं जो पढ़ना चाहते हैं लेकिन उनको कोई ना कोई जो क्राइसिस है वो आ रहा है और अल्टीमेटली उनको एजुकेशन सपोर्ट चाहिए और सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे ऑफकोर्स उनको फंड्स चाहिए। तो अल्टीमेटली ये जो फंड है ऐसे बच्चों को, अ, फंडिंग प्रोवाइड करता है ताकि उनके पढ़ने में कोई भी दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे इस फंड ने एक रिपोर्ट निकाली जिसके अंदर उन्होंने ये बोला कि पहले तो सिर्फ 75 मिलियन ही ऐसे बच्चे थे जिनको एजुकेशन में सपोर्ट चाहिए थी, लेकिन अभी ये इंक्रीज होके 222 मिलियन हो चुके हैं। That means ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनको एजुकेशन में सपोर्ट चाहिए और इस चीज़ के लिए ऑफकोर्स यहाँ पे उनको फंडिंग वगैरह प्रोवाइड करी जानी चाहिए। तो यहाँ पे जिनेवा के अंदर एक कैंपेन को भी शुरू किया गया था जिसका नाम है triple two million dreams campaign. इस कैंपेन के अंदर बेसिकली ये हो रहा है कि यहाँ पे अलग-अलग जो फिलेंथ्रोपिस्ट्स हैं, अलग-अलग जो एक तरह से लोग हैं, यहाँ पे बिजनेसेस हैं, जो भी डोनेट करना चाहते हैं इस फंड में, ताकि इस फंड में वो डोनेट कर सकें और अल्टीमेटली इस फंड को एजुकेशन पर्पसेस के लिए यूज़ किया जा सके। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने भी एक रिपोर्ट निकाली है जिसके अंदर उन्होंने ये बताया है कि यूनाइटेड नेशन को लोगों की मदद करने के लिए पहले जितने फंड्स चाहिए थे अब वो इंक्रीज होके 8 टाइम्स इंक्रीज हो गए हैं। तो यहाँ पे ये देखा गया कि जितना भी एक तरह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है उस क्लाइमेट चेंज की वजह से, जैसे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लड्स आ जाती हैं तो यहाँ पे लोगों की मदद करनी पड़ती है और उस मदद के लिए ज-, जो यूनाइटेड नेशंस है वो उनकी मदद करता है, तो उसके लिए उनको फंड्स वगैरह की भी रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पे 2002 के अंदर जो यूनाइटेड नेशन है उनको लोगों की मदद करने के लिए 1.6 बिलियन फंड्स की ज़रूरत थी, लेकिन यहाँ पे ऑक्सफैम इंटरनेशनल ने जो रिपोर्ट निकाली है उन्होंने ये बोला है कि अब ये फंड्स इंक्रीज होके पॉइंट फाइव बिलियन हो चुके हैं। दैट मीन्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो फंड्स हैं ये इंक्रीज़ कर चुके हैं और अल्टीमेटली ये इंक्रीज़ इसलिए किए हैं क्योंकि क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा हो चुका है, उसकी वजह से अलग अलग जो नेचुरल डिजास्टर्स हैं जैसे ड्रॉट हो गया, जैसे फ्लडिंग हो गया, तो ये सारा बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली हो रहा है, तो उसकी वजह से लोगों की भी मदद करनी पड़ेगी और उसकी वजह से यहाँ पर ज़्यादा फंडिंग उनको चाहिए। अगर मैं ऑक्सफैम के बारे में यहाँ पर बात करूँ तो ब्रिटेन ने इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया था 1942 के अंदर और इसको इसलिए बनाया गया था ताकि ग्लोबली जितनी भी पॉवर्टी वगैरह है उन सब चीज़ों के ऊपर रिसर्च करी जा सके और अल्टीमेटली उन लोगों को ये हेल्प कर सकें। और इसके अलावा भी ऑक्सफैम के बारे में आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे कि उनका जो हेडक्वार्टर्स है वो नायरोबी केन्या के अंदर लोकेटेड है और यहाँ पे जो ऑक्सफैम इंटरनेशनल है वो एक रिपोर्ट निकालते हैं जिसका नाम है इनइक्वालिटी किल्स रिपोर्ट। तो आपने इन सब चीज़ों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एक रिपोर्ट है जिसका नाम है इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट। अब यहाँ पे दो ऐसे यूएस के डिपार्टमेंट्स हैं जो कि इस रिपोर्ट्स को इस रिपोर्ट को निकालते हैं। एक तो हो गया यहाँ पे यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट, और ये जो यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट जब इस रिलीजियस रिपोर्ट को निकालता है तो उसके ऊपर कोई भी बाउंडेशन नहीं होती है और इस रिपोर्ट के अंदर वो यहाँ पे कंट्रीज़ को रैंकिंग देता है कि रिलीजियसली हर एक कंट्री कैसा परफॉर्म कर रही है। तो यहाँ पे इंडिया को भी एक इन्वेस्टमेंट का एक कैटेगरी में डाला गया है, that is B B B category में डाला गया है। अदरवाइज इसके अलावा अगर मैं दूसरी रिपोर्ट के बारे में बात करूं तो that is also international religious freedom report, जो कि कौन निकालता है, US commission on international religious freedom, ये इसको निकालते हैं। लेकिन ये जो रिपोर्ट है ये एक तरह से स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन है। स्टैट्यूटरी ऑब्लिगेशन का मतलब ये होता है कि एक लॉ बनाया गया है और उसके द्वारा एक तरह से बोला गया है कि आपने इस रिपोर्ट को निकालना ही निकालना है और अल्टीमेटली इस रिपोर्ट के अंदर भी कंट्रीज को एक तरह से अलग अलग कैटेगरीज में डाला जाता है। जैसे कि अगर मैं दूसरी वाली रिपोर्ट के बारे में यहाँ पर बात करूँ तो जो कि U S C I R F निकालते हैं, तो ये भी अप्रैल के मंथ में आई है, जो कि हमने पिछले Current Affairs में कवर कर ली है। तो यहाँ पे इस रिपोर्ट के अंदर इंडिया को एक पर्टिकुलर कैटेगरी में डाला था, that is country of particular concern. तो आपने इस रिपोर्ट के बारे में ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने भी एक रिपोर्ट निकाली है जिसका नाम है global annual to decadal climate update report. अब इस रिपोर्ट के अंदर उन्होंने बेसिकली ये करते क्या है इस रिपोर्ट के अंदर कि ऑल ओवर दी वर्ल्ड यहाँ पे अलग अलग कंट्रीज़ के ऊपर भी ध्यान देते हैं, ये चेक करते हैं कि क्लाइमेट चेंज होने की वजह से हर एक कंट्री पर कितना इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने इस रिपोर्ट के अंदर ये बताया है कि इंडिया का जो टेम्परेचर है आने वाले अगले पाँच सालों के अंदर वो थोड़ा सा नॉर्मल से बिलो टेम्परेचर रहेगा, दैट मीन्स थोड़ा ठंडा टेम्परेचर रहेगा। तो अगर मैं बात करूं कि ऐसा क्यों होने वाला है इंडिया के अंदर, क्योंकि यहाँ पर अबव नॉर्मल जो रेनफॉल है वो रिसीव होगी, दैट मीन्स रेनफॉल ज़्यादा होने की वजह से टेम्परेचर कम होगा। लेकिन ये एक तरह से सोल्यूशन नहीं है टेम्परेचर को कम करने का।
आप जानते ही हैं कि अगर ज़्यादा रेनफॉल होगी तो यहाँ पे फ्लडिंग के चांसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाएंगे और अल्टीमेटली उस फ्लडिंग की वजह से लोगों पर इम्पैक्ट पड़ेगा। और यहाँ पर इस रिपोर्ट के अंदर ये भी बताया गया कि पूरे ग्लोबली जो भी टेम्परेचर है वो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड्स जो है वो इंक्रीज कर जाएगा और ये जो इंक्रीज है ये प्री इंडस्ट्रियल लेवल के अकॉर्डिंग है। दैट मीन्स इंडस्ट्रियलाइजेशन होने से पहले जितना भी टेम्परेचर था और अब जो टेम्परेचर है वो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड्स इंक्रीज कर जाएगा और अल्टीमेटली ये जो इंक्रीज है आने वाले पाँच सालों के अंदर ही हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे कुछ वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात कर लेती हूँ तो इसको 1950 के अंदर बनाया गया था एक कन्वेंशन के द्वारा और ये एक यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जो कि एक तरह से क्लाइमेट चेंज और वेदर के ऊपर ध्यान देती है, अलग अलग रिपोर्ट्स निकालती है और पहले ही क्लाइमेट और वेदर से रिलेटेड जो Information वगैरह है वो कंट्रीज़ को प्रोवाइड कर देती है। इसका जो हेडक्वार्टर्स है जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है और इस वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो मेंबर स्टेट्स हैं वो 192 मेंबर स्टेट्स हैं। आपने ध्यान रखना है कि इंडिया भी डब्ल्यूएमओ का मेंबर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट निकाली है जिसका नाम है वर्ल्ड गवर्नेंस इंडिकेटर रिपोर्ट। अब इस रिपोर्ट के अंदर जो वर्ल्ड बैंक है अलग ग्लोबली अलग अलग कंट्रीज़ को यहाँ पर रैंक करते हैं और यहाँ पर ये देखते हैं कि हर एक कंट्री के अंदर जो गवर्नेंस है वो कितनी हद तक इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। अगर मैं गवर्नेंस के बारे में बात करूँ तो गवर्नेंस का मतलब यही होता है कि एक तरह से जो भी सरकार ने जो भी स्कीमें वगैरह लॉन्च करी हैं उन स्कीम्स को कितने हद तक इम्प्लीमेंट किया जा रहा है और वो जो स्कीम्स हैं उनका बेनिफिट लोगों तक कितना पहुँच रहा है। तो इस रिपोर्ट को बनाने के लिए या फिर कंट्रीज़ को रैंक करने के लिए अलग अलग मेथड्स को यूज़ किया जाता है और वो मेथड्स क्या हैं, जैसे अलग अलग लोगों के यहाँ पर ओपिनियंस लिए जाते हैं, बिजनेसेस के ओपिनियन लिए जाते हैं, देन इज लोगों के, सिटीजन्स के ओपिनियंस लिए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर सर्वे भी करवाया जाता है और इसी सर्वे के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे कंट्रीज़ को रैंक किया जाता है कि लोगों तक कितनी स्कीम्स का जो एक तरह से बेनिफिट है वो पहुँच रहा है। और यहाँ पे कितनी कंट्रीज़ को रैंक किया जाता है तो 215 कंट्रीज़ को देखा जाता है और अलग अलग पैरामीटर्स को भी देखा जाता है। गवर्नेंस के पैरामीटर्स हैं बेसिकली, जैसे कि उस कंट्री के अंदर करप्शन को कितना ज़्यादा कंट्रोल किया जा रहा है, then is rule of law कितना ज़्यादा फॉलो हो रहा है। ऐसे ही अलग अलग इसके पैरामीटर्स हैं जिनके बेस के ऊपर इस रैंकिंग को या फिर इस इंडिकेटर को यहाँ पे अलग अलग कंट्रीज को रैंक किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है उन्होंने भी एक रिपोर्ट निकाली है जो कि एनर्जी ट्रांजिशन से रिलेटेड है। इस रिपोर्ट का नाम क्या है, फॉस्टरिंग इफेक्टिव एनर्जी ट्रांजिशन 2022। तो इस रिपोर्ट के अंदर यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने ये बताया है कि जो कंट्रीज हैं बेसिकली उनको करना क्या चाहिए, एनर्जी ट्रांजिशन करनी चाहिए। एनर्जी ट्रांजिशन का मतलब ये है कि जो भी कंट्रीज जो भी अपनी एनर्जी बना रही हैं, जो कि नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज से बना रही हैं, उनको अब रिन्यूएबल्स की तरफ शिफ्ट होना चाहिए।
रिन्यूएबल्स की तरफ शिफ्ट का मतलब क्या है यहाँ पर, जैसे कि सन एनर्जी को यूज़ करना चाहिए, in the same way wind energy होगी, है ना, ऐसे तरीके एनर्जी बनाने के यूज़ करने चाहिए जिससे कि इन्वायरमेंट में पोल्यूशन बिल्कुल भी ना हो या फिर कम हो। तो यहाँ पे इस रिपोर्ट के अंदर इन्होंने ये बताया कि अब तक जितनी भी कंट्रीज ट्रांजिशन कर रही है वो इस वजह से नहीं कर रही हैं क्योंकि इन्वायरमेंटल पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो चुका है या फिर क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा हो चुका है, लेकिन वो सिर्फ इस वजह से एनर्जी ट्रांजिशन कर रही है क्योंकि उनके पास लैक ऑफ एनर्जी एक्सेस है। दैट मीन्स या तो फ्यूल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रहे हैं, इस वजह से वो एनर्जी को नहीं खरीद पा रहे हैं, या फिर इस वजह से वो फ्यूल को नहीं खरीद पा रहे हैं और अल्टीमेटली उन्होंने अपनी कंट्री के अन-, अंदर एनर्जी का ट्रांजिशन किया है। नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज से वो रिन्यूएबल्स की तरफ शिफ्ट हुए हैं। तो एक बार वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में भी बात कर लेते हैं। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि जिसका जो हेडक्वार्टर्स है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर लोकेटेड है। ये एक स्विस ऑर्गेनाइजेशन है, दैट मीन स्विट्जरलैंड की ही एक ऑर्गेनाइजेशन है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो international food policy research institute है उन्होंने एक रिपोर्ट निकाली है जिसका नाम है global food policy report climate change and food systems. इस रिपोर्ट के अंदर इन्होंने ये बताया है कि इंडिया के अंदर क्लाइमेट चेंज होने की वजह से जो हंगर है वो एक तरह से इंक्रीज कर जाएगी और ये 23% तक इंक्रीज कर जाएगी। इसके अलावा इन्होंने ये भी बताया कि क्लाइमेट चेंज होने की वजह से जो फूड प्रोडक्शन है वो डिक्रीज कर जाएगी, तो यहाँ पर 16% डिक्रीज देखने को मिल रहा है और ये जो डिक्रीज है वो एक तरह से 2030 तक का इन्होंने टारगेट दिया है। और यहाँ पर इस रिपोर्ट में ये भी बोला गया कि इंडिया के अंदर जो भी लोग हंगर की रिस्क पर हैं दैट इज़ 73.9 मिलियन, जो कि 2030 तक एक्सपेक्टेड है। लेकिन अगर मैं इसके अंदर क्लाइमेट चेंज को भी इंक्लूड कर दूं तो ये जो नंबर है वो इंक्रीज होकर 90.6 मिलियन तक इंक्रीज कर जाएगा। दैट मीन्स 2030 तक इतने लोग जो हैं वो हंगर की रिस्क में हैं, वो भी किस वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो आपने इस रिपोर्ट के बारे में ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर मैं इस इंस्टीट्यूट के बारे में बात करूं तो यहाँ पर जो इफ्प्री इंस्टीट्यूट है दैट इज़ इसको 1975 में बनाया गया था और ये भी एक रिसर्च बेस्ड इंस्टीट्यूट है जो कि पॉवर्टी हो गया, मैल न्यूट्रिशन हो गया, देन इज अंडर न्यूट्रिशन हो गया, इन सब चीज़ों के ऊपर एक तरह से रिसर्च वगैरह करते रहते हैं और लोगों को हेल्प करते रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग के बारे में। तो ये एक ऐसी रैंकिंग है जिसके अंदर ग्लोबली यूनिवर्सिटीज़ को रैंक किया जाता है कि उस यूनिवर्सिटी के अंदर जो एजुकेशन सिस्टम है वो कितने हद तक ठीक है। तो यहाँ पे अलग-अलग 6 पैरामीटर्स को देखा जाता है, जैसे कि उस इंस्टीट्यूट की या फिर उस यूनिवर्सिटी की जो एकेडमिक रेप्यूटेशन है वो कैसी है या फिर एम्प्लॉयर रेप्यूटेशन कैसी है। तो यहाँ पर अलग-अलग पैरामीटर्स को देखा जाता है और इस बेसिस पर ही यहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ को रैंक किया जाता है। और यहाँ पे 11 सालों तक एक यूनिवर्सिटी जो है वो टॉप फर्स्ट एक तरह से टॉप पे आ रही है, that is Massachusetts Institute of Technology जो कि यूएस की इंस्टीट्यूट है एक। देन इज सेकंड नंबर पर जो आया है that is University of Cambridge जो कि इंग्लैंड की है। देन इज स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी जो कि यूएस की अगेन कैलिफोर्निया के अंदर लोकेटेड है। यहाँ पे अगर मैं इंडियन इंस्टीट्यूट्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे जो आई आई टीज़ हैं वो यहाँ पर टॉप 500 या फिर 400 की रैंकिंग में आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे जैसे कि 2022 की जो रैंकिंग थी उसका जो IISc that is Indian Institute of जो साइंसेज बैंगलोर है उसकी रैंकिंग 186 थी, लेकिन इम्प्रूव कर कर ये 155 हो गई है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि हर एक इंस्टीट्यूट ने अपनी जो रैंकिंग है उसको इम्प्रूव किया है। और आपने ध्यान देना है कि ये जो QS world university ranking reports है ये 2022 के अंदर 2023 की रिपोर्ट निकलती है, इस चीज़ के बारे में भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 के बारे में। तो यहाँ पे 180 कंट्रीज़ को रैंक किया जाता है कि हर एक कंट्री इन्वायरमेंट के ऊपर कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है, उस कंट्री के अंदर कितनी ऐसी पॉलिसीज़ आ रही हैं जिसमें इन्वायरमेंट को ध्यान में रखा जा रहा है। तो हर एक चीज़ों पर ध्यान देते हुए जैसे अलग-अलग इनके पैरामीटर्स होते हैं, जैसे बायोडाइवर्सिटी कैसी है उस कंट्री की, प्रोटेक्टेड एरियाज़ कितने हैं, ठीक है, तो इन सारे पैरामीटर्स के ऊपर ध्यान देते हुए ही उस कंट्री को रैंक किया जाता है। तो यहाँ पे 180 कंट्रीज़ के अंदर जो इंडिया का रैंक है that is one eightieth, that means यहाँ पे बॉटम पर इंडिया लाई कर रहा है। और यहाँ पे हर एक पैरामीटर के अंदर आपको इंडिया का जो रैंक है एक तरह से कम देखने को मिलेगा। और अगर मैं इंडिया के नेबर्स के बारे में बात करूं तो इंडिया के जो नेबर्स का रैंकिंग है वो एटलीस्ट इंडिया से थोड़ा बेटर देखने को मिल रहा है। जैसे कि अफगानिस्तान का 81 हो गया, देन इज़ नेपाल का 162 हो गया, पाकिस्तान का भी हमसे ज़्यादा दिखाया गया है दैट इज़ 176 हो गया। टॉप फाइव कंट्रीज़ को भी आपने याद रखना है जो हमेशा सेम ही कंट्रीज़ होती हैं ऑलमोस्ट, जैसे डेनमार्क होगी, यूके, फिनलैंड, माल्टा एंड स्वीडन हो गई, है ना। तो यहाँ पर इस परफॉर्मेंस इंडेक्स के बारे में एक तरह से न्यूज़पेपर्स के अंदर भी बहुत ज़्यादा आया था कि इंडिया जो है वो अलग-अलग स्टेप्स ले रहा है और यहाँ पे जितना भी इन्वायरमेंटल पोल्यूशन हो रहा है या फिर जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो उसके लिए इंडिया बहुत सारे ऐसे सस्टेनेबल स्टेप्स ले रहा है। फिर भी कैसे इंडिया बिल्कुल बॉटम पे यहाँ पर लाई कर रहा है, ठीक है। तो आपने इस रिपोर्ट के बारे में ध्यान रखना है। इसके अलावा आपने ये भी याद रखना है कि इस रिपोर्ट को कौन निकालता है। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है वो अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स के साथ यहाँ पर कोलैबोरेट करती हैं, that is Yale Centre for Environmental Law and Policy और दूसरा है जो कोलंबिया यूनिवर्सिटी का एक सेंटर है। इन इंस्टीट्यूट्स और सेंटर्स के साथ कोलैबोरेट करके इस परफॉर्मेंस इंडेक्स को निकाला जाता है। तो आई होप आपको यहाँ तक Ranks & reports के बारे में समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम नेक्स्ट सब्जेक्ट से शुरू करेंगे। Thank you so much and have a nice day.